नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमर और स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में, जहां पे बात करने वाले हैं दो ऐसी गाड़ियों के बारे में जो आज के टाइम में सबसे ज़्यादा ट्रेंड पे चल रही हैं और काफ़ी लोगों ने ये बुक कर रखी हैं। दोनों ही गाड़ियां बुकिंग पे बिक रही हैं। तो एक है Mahindra Scorpio N base variant है Z2 diesel और दूसरी है Mahindra Thar टॉप वेरिएंट जो कि डीजल में ही है और मैनुअल ट्रांसमिशन में है 4x2। दोनों गाड़ियों में जो आज की तारीख में डिफरेंस है वो मात्र डेढ़ से दो लाख रुपए का है। स्कॉर्पियो एन की जो आज के टाइम में ऑन रोड कीमत है वो लगभग है सोलह से साढ़े सोलह लाख रुपए के बीच में, और जो थार की यहाँ पे ऑन रोड कीमत है वो है साढ़े चौदह लाख रुपए। अब आपको जैसे पहले से ही पता है कि ये दोनों गाड़ियाँ हमने एक एक करके परचेज़ करी हैं। एक बार हमने पहले थार फोर बाई टू खरीदी जो कि डीजल में थी, और फिर हमने ये स्कॉर्पियो एन जो है वो खरीदी Z2 diesel manual. अब मैं इसमें ना कंपैरिजन करके बताने वाला हूँ, एक मोटा सा कंपैरिजन के अगर आप इन दोनों गाड़ियों के बीच में कंफ्यूज हैं तो कौन सी गाड़ी आपके लिए ज़्यादा प्रैक्टिकल है, features किस में ज़्यादा हैं, मतलब दोनों चीज़ें यहाँ पे कवर करूँगा। तो सबसे पहले आप फ्रंट की लुक देख लो गाड़ी की। देखो एक ही फ्रेम में ना दोनों गाड़ियाँ हैं। जो स्कॉर्पियो एन है इसके अंदर कोई भी मॉडिफिकेशन नहीं हो रखा, लेकिन जो थार है ना, थार के अंदर जो मॉडिफिकेशंस अवेलेबल होती है मार्केट के अंदर नॉर्मल, वो यहाँ पे है। फ्रंट की ग्रिल चेंज है गाड़ी की, हेडलाइट वगैरह, डीआरएल वगैरह, ये सब कुछ चेंज है। लेकिन आप देखो एक बार दोनों को फ्रंट से, स्कॉर्पियो एन सेवन सीटर है, थार फोर सीटर है, और लुक जो है ना वो टोटली आपके ऊपर मैं छोड़ता हूँ क्योंकि सबकी पसंद अलग अलग है, लेकिन दोनों ही गाड़ियाँ ब्लैक कलर के अंदर है। तो आप पहले फ्रंट से लुक डिसाइड कर लो। दोनों गाड़ियों में हेलोजन हेडलाइट आती हैं जो स्टॉक आती हैं। थार में आपको फॉग लैंप मिलते हैं, लेकिन स्कॉर्पियो में फॉग लैंप नहीं मिलते। फ्रंट की ग्रिल थार में यहाँ पे बेस वेरिएंट में भी पियानो ब्लैक कलर की फिनिशिंग में मिलती है। अब चलते हैं आगे की तरफ। देखो जो स्कॉर्पियो है ना, इसमें आपको 17 इंच के टायर मिलते हैं और इस पर आपको स्टील रिम मिलते हैं। कोई भी यहाँ पे आपको व्हील कैप्स नहीं मिलते, व्हील कैप्स भी आपको अलग से लगवाने होंगे। बल्कि थार में यहाँ पे 18 इंच के ऑल टेरेन टायर मिलते हैं और 5 अलॉय व्हील मिलते हैं आपको। लेकिन यहाँ पे जो सबसे बड़ा डिफरेंस है ना वो ये है कि स्कॉर्पियो के अंदर आपको ब्रेकिंग सिस्टम ज़्यादा अच्छा मिलता है, यानी कि safety ज़्यादा अच्छी है। इसमें चारों टायर्स में आपको डिस्क ब्रेक मिलते हैं, लेकिन थार में सिर्फ आपको फ्रंट में जो डिस्क है वो मिलते हैं। साइड मिरर देख सकते हो आप, दोनों गाड़ियों में आपको काफ़ी बड़े साइज़ के साइड मिरर्स मिलते हैं। थार में जो आपके मिरर्स हैं इनको आप इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन स्कॉर्पियो के बेस वेरिएंट में ना आप इनको इलेक्ट्रिकली तो छोड़ो, मैनुअली भी एडजस्ट नहीं कर सकते। इसमें सबसे बड़ी कमी यही दे रखी है कि आप इसको हाथ से ही सेट करोगे, बट यहाँ पे आपको जो इंडिकेटर है वो मिलता है। जो फुट स्टेप है ये स्टॉक जो है आता है थार के साथ, लेकिन स्कॉर्पियो के साथ ये Z2 में नहीं आता है, ये आपको अलग से ही लगवाना पड़ेगा। अब बात करते हैं बैक प्रोफाइल की लुक्स की। उससे पहले सबको मालूम ही है कि थार आपको यहाँ पे हार्ड टॉप में मिलती है और स्कॉर्पियो के अंदर आपको प्रॉपर जो रूफ है वो मिलती है। तो प्रैक्टिकलिटी के हिसाब से स्कॉर्पियो यहाँ पे आगे निकल जाती है।
अब बैक प्रोफाइल की बात करते हैं। देखो बैक की भी जो लुक्स है ना वो थार की मुझे पर्सनली ज़्यादा अच्छी लगती हैं, ज़्यादा अट्रैक्ट करती है ये। स्कॉर्पियन की जो रियर की लुक्स हैं वो इतनी अच्छी नहीं है, बट मुद्दा ये नहीं है, मुद्दा ये है कि आपको एक फ्रेम में दोनों गाड़ियाँ दिखाना और प्राइस का भी बहुत कम डिफरेंस है दोनों गाड़ियों के अंदर। बट फीचर्स किस में ज़्यादा है, ज़्यादा प्रैक्टिकल कौन सी है, वो है मेन मुद्दा। थार में है ना यहाँ पे आपको बैक ग्लास के अंदर ना डिफोगर मिल जाता है, ये सबसे बड़ा इसका यहाँ पे प्रॉफिट है। साथ के साथ आपको ना ये टायर मिलता है यहाँ पे एलॉय व्हील के साथ, ये safety में ज़्यादा अच्छा रहता है। एलईडी टेल लाइट्स मिल जाती हैं। और वहीं अगर हम स्कॉर्पियन की बात करते हैं, देखो स्कॉर्पियन में यहाँ पे आपको कोई भी डिफोगर वाइपर नहीं मिलता है, बट जो लाइट्स है ना टेल लाइट्स, ये एलईडी इसके अंदर भी मिल जाती हैं। दोनों गाड़ियों के अंदर जो है ना रिवर्स में आपको दो ही पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं, बट स्कॉर्पियन का जो स्पेयर व्हील है वो नीचे की साइड दिया गया है। फ्यूल टैंक की बात करूँ तो 45 लीटर्स का फ्यूल टैंक आपको यहाँ पे थार के अंदर मिलता है फोर बाई टू में, और जो स्कॉर्पियन है इसके अंदर मिलता है 57 लीटर्स का, यानी कि ज़्यादा जो टैंक चलेगा वो स्कॉर्पियन का चलेगा। बात करते हैं कैपेबिलिटी की, क्योंकि दोनों ही गाड़ियाँ जो है ना ये रियर व्हील ड्राइव है, ठीक है, और दोनों ही गाड़ियाँ आपको फोर बाई फोर के अंदर भी मिलती है। स्कॉर्पियन भी आती है टॉप एंड वेरिएंट की तरफ जब आप जाएंगे या फिर जेड फोर की तरफ जाएंगे, और इसके अंदर भी फोर बाई फोर आता है, वो टू पॉइंट टू लीटर का इंजन है। लेकिन आप एक चीज़ देखो, कैपेबिलिटी यहाँ पे थार की ज़्यादा मिलती है आपको, क्योंकि जो ग्राउंड क्लियरेंस है ना वो 226 mm का आपको थार में मिलता है, बल्कि स्कॉर्पियन में जो है ना वो 187 mm का मिलता है। तो अप्रोच एंगल और डिपार्चर एंगल भी थार के ज़्यादा अच्छे हैं, यानी कि अगर किसी कीचड़ भरे रास्ते में गाड़ी को हम उतार दें तो थार ईजिली निकल जाएगी स्कॉर्पियन के मुकाबले। स्कॉर्पियन नीचे से अड़ने के जो चांस हैं वो यहाँ पे आपको ज़्यादा मिलेंगे। बाकी लुक्स आपने देख ली रियर की, ये फ़र्क है। अब interior की बात करता हूँ, उससे पहले बताता हूँ। देखो इसके अंदर आपको सेंटर लॉकिंग का ऑप्शन मिलता है, लेकिन इसके अंदर नहीं मिलता है। safety की अगर मैं बात करूँ तो थार जो है उसकी ग्लोबल एनकैप के अंदर फोर स्टार safety रेटिंग है और स्कॉर्पियन की है फाइव स्टार। तो स्कॉर्पियन safety में ज़्यादा अच्छी है, बट दोनों गाड़ियों के अंदर आपको दो एयरबैग मिलते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको थार के अंदर जो है वो ट्रैक्शन कंट्रोल साथ के साथ जो हिल डिसेंट कंट्रोल है वो मिलता है, लेकिन स्कॉर्पियन में इनमें से कोई भी फीचर आपको नहीं मिलता है। लेकिन जब आप दोनों गाड़ियों को ड्राइव करोगे तो सस्पेंशन के हिसाब से आपको स्कॉर्पियन ज़्यादा मज़ा देगी, ज़्यादा अच्छा सस्पेंशन है, ज़्यादा अच्छा comfort आपको मिलता है, ब्रेकिंग भी ज़्यादा अच्छी आपको यहाँ पे स्कॉर्पियन की ही मिलने वाली है थार के मुकाबले। लेकिन जो रोड प्रेजेंस आपको थार की मिलेगी वो आपको स्कॉर्पियन की कभी भी नहीं मिलेगी दोस्तों। interior की बात करते हैं, देखो थार का जो interior है ना वो आपको कुछ इस तरीके का मिलता है। यहाँ पे आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है जिसके अंदर टच स्क्रीन है एक सेवन इंच की, एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले, चार स्पीकर्स मिलते हैं, एमआईडी के कंट्रोल्स यहाँ पे दिए गए हैं और क्रूज कंट्रोल आपको गाड़ी के अंदर मिलता है। हाइट एडजस्टेबल जो ड्राइवर साइड सीट है वो मिलती है और कोई भी आर्मरेस्ट वगैरह खैर गाड़ी के अंदर नहीं मिलता है। बाकी मैनुअल I R V M ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे मिलती हैं। फ्रंट की दो पावर विंडो मिलती हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हिल डिसेंट कंट्रोल और ट्रैक्शन कंट्रोल है वो यहाँ पे आपको दिया गया है। वहीं अगर मैं बात करूँ ना स्कॉर्पियन की, तो आप देखो एक बार जो बेसिक features हैं वो आपको स्कॉर्पियन के अंदर भी मिलते हैं। गाड़ी के अंदर आपको चारों पावर विंडोज़ मिलते हैं, जो म्यूजिक के कंट्रोल हैं वो स्टीयरिंग में यहाँ पे दिए गए हैं। नाइन इंच की यहाँ पे आपको टच स्क्रीन मिलती है, चार स्पीकर मिलते हैं, लेकिन इसके अंदर आपको एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले का फीचर नहीं मिलता। यहाँ पे आपको देखो फ्रंट में कोई भी यहाँ पे ट्रैक्शन कंट्रोल या हिल डिसेंट कंट्रोल नहीं मिलता, लेकिन यहाँ पे आपको आर्मरेस्ट मिलता है। जो ड्राइवर साइड सीट है इसमें आपको हाइट एडजस्ट करने का भी कोई ऑप्शन नहीं मिलता। बट आप देखिए सीट्स की जो यहाँ पे विड्थ है, जो इनकी comfort है, वो आपको काफ़ी अच्छा मिलता है और स्पेस ज़्यादा अच्छा आपको यहाँ पे स्कॉर्पियन के अंदर मिलता है। तो बेसिक फीचर आपको दोनों गाड़ियों में मिलते हैं और मैनुअल I R V M यहाँ पे आपको स्कॉर्पियन के अंदर भी मिलता है। एलईडी लाइट्स जो है वो बेस वेरिएंट के अंदर रूफ में भी आपको दी गई हैं। बट इतना ही नहीं है, देखो मेन बात आती है इसकी, इसके अंदर यहाँ पर आपको कोई भी रियर डोर नहीं मिलता, लेकिन यहाँ पे देखो आप ये comfort है इसके अंदर, ये रियर सीट है यहाँ पे गाड़ी की। और बेस वेरिएंट के अंदर दिखाता हूँ, देखो आपको बेस वेरिएंट के अंदर आपको आर्मरेस्ट विद कप होल्डर और इन सीट्स का आप रिक्लाइन एंगल भी एडजस्ट कर सकते हैं, आगे पीछे कर सकते हैं अपने comfort के हिसाब से। ये सभी चीज़ें यहाँ पे आपको स्कॉर्पियन के अंदर मिलती है। और अब दिखाता हूँ, देखो तो सबसे मेन चीज़ है, सबसे मेन चीज़ है बूट स्पेस। तो थार में यहाँ पे देखो बूट स्पेस आपको कितना मिलता है जब आप सीट जो है यूज़ करते हैं। वहीं अगर हम बात करते हैं स्कॉर्पियन की, देखो इस सीट्स को आप फोल्ड कर सकते हैं। अभी ये ये डबल आपकी होती है, देखो एक बार दिखाता हूँ आपको। जब आप इसको पूरा फोल्ड कर दोगे ना, अब देखो आप बूट स्पेस। और अगर आप इसको यूज़ भी करते हो ना सीट को, मतलब कि अगर मैं इसको देखो, अब आपकी थर्ड रो यूज़ में है, उसके बावजूद भी यहाँ पे जो बूट है वो अच्छा खासा आपको मिल जाता है। तो ये काफ़ी बड़ा जो डिफरेंस है ना, वो यहाँ पे आपको दोनों गाड़ियों के अंदर देखने को मिलेगा। सबसे जो प्रैक्टिकल चीज़ है वो यही है, एक टाइम बाद आपका जब शौक पूरा हो जाता है तो आप चलते हो comfort की तरफ को, तो ज़्यादा comfort तो आपको स्कॉर्पियन के अंदर ही मिलेगा, लेकिन रोड प्रेजेंस ज़्यादा अच्छी मिलेगी थार के अंदर। कैपेबिलिटी में भी जो थार है वो आगे निकल जाएगी, स्कॉर्पियन अपने अप्रोच एंगल डिपार्चर एंगल की वजह से पीछे रह जाएगी। लेकिन माइलेज की अगर मैं बात करूँ दोनों गाड़ियों में, तो थार जो है ना वो ज़्यादा अच्छा माइलेज दे सकती है स्कॉर्पियन से। अगर आप, क्योंकि मैंने दोनों गाड़ियाँ रखी हैं तो हमेशा थार ने ज़्यादा माइलेज दिया है स्कॉर्पियन के मुकाबले, क्योंकि स्कॉर्पियन के अंदर आपको मिलता है 2.2 लीटर का इंजन और थार फोर बाई टू में मिलता है 1.5 लीटर का इंजन। तो थार यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा अच्छा माइलेज देती है सिटी के अंदर। हाईवे के ऊपर जो है थार का माइलेज कम है और स्कॉर्पियन का थोड़ा ज़्यादा है। हाईवे के ऊपर स्कॉर्पियो का जो माइलेज ज़्यादा है वो इसलिए ज़्यादा है क्योंकि इसकी जो ट्यूनिंग है ना इंजन की, वो इस हिसाब से करी गई है कि जब आप इसको टॉप गियर में 2000 आरपीएम पे चलाते हो तो 95 की स्पीड निकालती है और थार निकालती है 2000 आरपीएम पे टॉप गियर में 80-82 की स्पीड। तो इस वजह से ना हाईवे जब आप करते हो तो थार ज़्यादा आरपीएम पे चलती है और ज़्यादा आरपीएम पे माइलेज थोड़ा कम हो जाता है गाड़ी का। तो ये जो वीडियो थी ना, ये वीडियो बनाने का ये मकसद था कि दोनों गाड़ियों को आप एक साथ फ्रेम में देख सको।
कंपैरिजन कर सको बेस वेरिएंट का टॉप वेरिएंट से। और यहाँ पे ना बेस वेरिएंट में और टॉप में ज़्यादा features का फ़र्क है ही नहीं, उसके अंदर बस cruise control extra, traction control, hill descent control, Android Auto, Apple CarPlay और फॉग लैंप। और जो ओ आर वी एम्स है ना वो आपके इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल, उसके अलावा और सारी चीज़ें सेम है। वहीं उसके अंदर एक्स्ट्रा आपको जो मिल जाता है, दो डोर एक्स्ट्रा मिल जाते हैं, जो रियर की सीट है वो ज़्यादा बड़ी मिल जाती है, ज़्यादा कंफर्टेबल होकर बैठ सकते हैं, बूट स्पेस बड़ा मिल जाता है। ये आपकी हार्ड टॉप में आ जाती है थार, और स्कॉर्पियो अपनी नॉर्मल जो रूफ आती है उसमें मिलती है, तो रूफ में यहाँ पे स्कॉर्पियो आगे निकल जाती है। तो प्रैक्टिकलिटी अगर देखी जाए तो स्कॉर्पियो आगे निकल जाती है, भले इसमें थोड़े से फीचर इससे कम हो। तो ये छोटी सी वीडियो में ना मैं आपको कोई कंक्लूजन नहीं देने वाला हूँ, क्योंकि मैंने ऑलरेडी इतनी सारी वीडियो बना दी हैं, दोनों गाड़ियाँ खरीद ली, दोनों चला के दिखा दी, दोनों के माइलेज टेस्ट दिखा दिए, दोनों गाड़ियों के माइलेज टेस्ट चैनल के ऊपर अपलोड हैं, सिटी के भी और हाईवे के भी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, जाके देखो और डिफरेंस देखो दोनों गाड़ियों में क्या डिफरेंस है। आज आपको कंपैरिजन भी करके दिखा दिया एक ही फ्रेम के अंदर। मेरी तरफ से मुझे नहीं लगता कि कोई कोई कमी छोड़ी गई है, मैंने अपनी तरफ से हर एक डाउट क्लियर करने की यहाँ पे आप लोगों के सामने कोशिश करी है। अगर आपको दोस्तों ये कोशिश मेरी पसंद आई है ना तो इस वीडियो को लाइक कर दो, अपने दोस्तों के साथ अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में इसको शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। मेरी आपसे बस यही रिक्वेस्ट है। फिलहाल कोई और वीडियो बनाएंगे, आपको दिखाएंगे अगर आपकी कोई ज़्यादा डिमांड आती है तो। आज की वीडियो में इतना ही, वीडियो एंड तक देखने के लिए थैंक यू वेरी मच.